आपा बिटा स्टार्ट कर रहे सी सिंपल हार्मोनिक मोशन इदी विच तेखो जो रिस्टोरिंग फोर्स है देट इस माइनस के एक्स एक्स है दिस्प्लेस्मेंट उन इत्थे जड़ी इंफर्मेशन था नो को तुर पता होनी चाहिए दिया देट इस कि अगर अगर सिंपल हार्मोनिक मोशन दे विच रिस्टोरिंग फोर्स ते डिस्प्लेस्मेंट एक्स दे विच ग्राफ प्लॉट किता जाए बिटा तो ओधी शेप की आएगी स्ट्रेट लाइन क्योंकि के कॉंस्टेंट और प्रपोर्शनलिटी है तो एफ इस डिरेक्ली प्रपोर् क्योंकि negative sign है ना और इस ग्राफ दी जो slope है ना FX ग्राफ दी जो slope है वो दसे की के बारे क्योंकि जो के है that is F by x मौड मौड आ गया ना नेगटिव साइन खतम हो गया तो अपा मेगनिट्यूड ही लेना वा तो तुसी नोट कर लो इत्त हो कि अगर अपा इस ग्राफ दे उपर एक पॉइंट सेलेक्ट करिए तो अगर तुसी इस ट्राइंगल यूज कर लो चाहे इस ट्राइंगल नो हना तो स्लोप ओफ एक्स ग्राफ फॉर एस एचेम ओके दे बरबर आ रही है टैन धीटा है और इस ट्राइंगल यह इस ट्राइंगल टैन धीटा की है एक्स और एक्स और एक्स की है कि तो केंदा मतलब यह है कि जो एफ एक्स ग्राफ है ना उस ग्राफ दी जो स्लोप है और एक्चुली यह स्लोप नेगेटिव है पर अपनेगेटिव साइन नहीं कंसिडर करना जोंकि के जो है ना वो पॉजिटिव नंबर है इस करके त्यांच रखियो कि जो के है स्प्रिंग क स्ट्रेट लाइन पासिंग त्रू दा ओरिजन और उस स्ट्रेट लाइन दी स्लोप नेगेटिव दा मतलब कि है कि क्योंकि एफ इस इक्वल डू माइनस के एक्स है ना बैथिमेटिक अली और दूसरी गल कि इस लाइन दी जो तुसी स्लोप निकालोंगे ओ वैसे दा नेग याद रखनी है काफी important point second वेटा अपकल गल किती सी कि कि अगर थ्वाटे सामने है सिंपल हार्मोनिक मोशन हो रहे है और सिंपल हार्मोनिक मोशन जो तुसी study कर रहे हैं तो ओं मोशन हना ओं एट एनि पूजीशन स्टार्ट हो सकता वा जरूरी नहीं हो मीन पूजीशन तो स स्टार्ट होई जरूरी नहीं हो एक्स्ट्रीम पूजीशन तो स्टार्ट होई तो हुन इत्थी बिटा थ्वानु याद होएगा कि आपा हां सिंपल हार्मोनिक मोशन देवेच ए स्टड़ी किता सी कि जो पूजीशन है उनू जनली असी इस फार्मूला देनाल लिख देया जनली पर जे सानू क्लियर है कि जो सिंपल हार्मोनिक मोशन कित्कों स्टार्ट होया तो फेर असी फाइदी जड़ी वैल्यू है ना बिटा ओ उस दे अकॉर्डिंगली टी इस इकॉल डू जीरो अकॉर्डिंगली उस कंडिशन तो इनिशिल कंडिशन तो असी निकाल भी सक किता से उन विटा देखो अकर अपां सिंपल हार्मोनिक मोशन एट एनी टाइम पार्टिकल दी पुजीशन एक्स इज इकॉल तो आर साइन ओमेगा टी प्लस फाइदेना लिख देया तो फिर एट एनी टाइम विलोस्टी किद्दा निकालांगे पार्टिकल दी तो दी एक उन थानु पता अबा दस्या होया मैं स्टार्टिंग ची की सिंपल हार्मोनिक मोशन जेना विटा एक टाइम पीरियेट कॉंस्टेंट है टाइम पीरियेट कॉंस्टेंट होन करके फ्रिक्वेंसी भी कॉंस्टेंट है एंगुलर फ्रिक्वेंसी भी कॉंस्टेंट है और इन करनी असान हो जाएगे उन इत्थे बेटा आ एक टरम है आ दूसरी डरम है सेकेंड डरम उन दोना विच्चों क्योंकि आर कॉंस्टेंट है एंप्लिट्यूड तो इन्हों कुछ नहीं करना साइन नू जो तो तुसी टाइम देनाल डिफ्रेंशियेट करूंगे तो एक ता बन कि तो आर कॉज उमेगा टी प्लस फाई इंटू तो तुसी टाइम डिफ्रेंशियेट तो होजाएगा dt नू t नाल differentiate किता ना dt by dt 1 हो गया into 1 plus phi constant नू time नाल differentiate किता that would become 0 तो अगर shm गे विच असी particle दी position at any time equation number one दे नाल represent कर देया ता उस shm दे विच अट एनी time particle दी position equation number two तो पता लगी आर ओमेगा कॉस ओमेगा d plus five हुन बेटा इच्छ त्यान दे यो कि आज डी टर्म है न इस टर्म equation number one दे concentrate करो कि आज डी मैं circle की टर्म है यह टर्म time dependent term है और time लगातार continuously change हो रहे है तो यह जडी term है यह sine यह cosine जडी term होंदी है न विटा यह bounded functions है मतलब इना दी maximum value one है ठीक है उन्हें थे note करो बेटा sine और cosine दी maximum value one है उन्हें थे note करो कि क्योंकि जड़ो time change करेगा न टाइम दे change होंदे नाल omega t plus five जो एंगल है जिसनों असी यह बोल रहे हैं वही चेंज होएगा और phase दे change होंदे नाल साइन दी वैल्यू भी change करेगी और एक particular time ते जाके sine maximum हो जाएगा जड़ो sine maximum हो गया न तो उस वक्त x भी maximum होएगा और sine maximum क्योंकि बेटा one होना वा तो जड़ो sine omega t plus five one हो गया maximum ता एक्स भी उस वक्त maximum है और ओ आर दे बराबर होएगा इसे करके आर नो असी की कहने है maximum displacement है जिसनों असी amplitude बोल दे है उन इद्धा यह थे देखो equation number two ते भी देखो बेटा कि जदो time the value change हो रही है तो at a given time जदो omega t plus five the value जड़ी है उदे करके cause the value maximum हो गई one ता जदो cause maximum हो गया ना उस वक्त वान दे वराबर होना maximum तो जदो आवाली value maximum हो गई तफे velocity भी उस वक्त maximum हो जानी है आर ओमेगा इना मतलब जो maximum velocity during shm है ओ आर ओमेगा हों दिए और इन्हों असी कह दिनने यह विलॉसिटी एम्प्लिट्यूट होन तुसी यह थे गालनों समय ना किस तरह वाम अप्तर कि अगर मालनों तो हनू आज तो बाद कोई कहे find maximum velocity ने से चैंप तक तुसी आर ओमेगा आर है एम्प्लिट्यूट और अमेगा है एंगुलर फ्रिक्वेंसी दोना नो मल्टिप्लाई कर देनी है ओ मैक्सिमम विलॉसिटी डी वैल्यू है जिसनों विलॉसिटी एम्प्लिट्यूट भी बोलते हैं ठीक है यह टर्म तुसी याद रखनी है अच्छा हुन बेटा अगर थ्वाटे सामने असी एक्सलरेशन निकाल यहां देखो विक्वालनों ते आनल समझेओ होने अपा जड़ा टॉपिक पड़ रहे हैं यह देवेच असी यह मानने के चल रहे हैं कि सिंपल हार्मोनिक मोशन दे दुरान पार्टिकल दी पुजीशन नों डेस्क्राइब करने अगर तुसी एक् और उस पार्टिकल दी मैक्सिमम विलोसेटी ऑर ओमेगा तो निकलेगी जैन्यों से आर्मेगा नों विलोसेटी एम्पलीटियूर गोलते हैं अगर बेटा तुसी एक्स कologिजीशन निकालनी है हो देखो एक्सलूरेशन एक्सलूरेशन बेसिकली किए डीवी बाय डीटी आ विलोसिटी दी वैल्यू जो है आर ओमेगा कॉज ओमेगा टी प्लस फाई हुन देखो बेटा आर और ओमेगा क्योंकि यह सेपरेटली कॉंस्टेंट है तो इना दा प्रोड़क्ट भी कॉंस्टेंट है यह दोनों कॉंस्टेंट है प्रोड़क्ट कोज नूदिफ्रेंशिएट करूंगे रच कॉछ नूदिफ्रेंशिएट करूंगे यट विपॉर्ट विकाम माइनस साइड तो कॉस थीटा नूदिफ्रेंशेशन तो तो इस केस लिए विछ बेटा जटा ओमेगा वा ना इती अंदर देखो क्योंकि ओमेगा कॉंस्टेंट एक टी नू डिफ्रेंशियेट करां कि वन आ गया प्लस फाइए कॉंस्टेंट जीरो हो जड़ा आए आफ्टर डिफ्रेंशीशन तो ओमेगा और आव मेगा मिलके माइनस आर ओ नंबर थ्री तो तुसी यह थो कि लर्न की किता बेटा देखो त्यान दे यो कि अगर सिंपल हार्मोनिक मोशन दे दुरान पार्टिकल दी डिस्प्लेस्मेंट एट एनी टाइम असी एक्वेजन नंबर वान नाल रिप्रेजेंट कर देंगा तो उस दी विलासिटी एक्वे और जिस तरह विटा मैं इच्छे दसे आगे थानों की आर ओमेगा की है विलासिटी दी मैक्सिमम वैल्यू उसी तरह इते देखो आर ओमेगा स्क्वेर की है एक्सेलरेशन दा मैक्सिमम वैल्यू जिन्नों सी इतनों की नेगेटिव साइन जड़ाई थी है ना वो सिंपली तो इस करके जो जिस तरह आर मेगा विलासिटी दी मैक्सिमम वैल्यू है डूरिंग ऐसेच अम उद धाहिं आर मेगा स्केर एक्सेलरेशन दी मैक्सिमम वैल्यू है डूरिंग SHM और इन्हों सी Acceleration Amplitude गोल देने हैं तो इत तक समय लग रही है पुतर दो नो येस सर तो हून देखो बालनों समझो हून बिटा एता है General Discussion की Velocity, Position, Velocity and Acceleration at any time, at any instant of time during SHM उन दूसरी गाल मेटा कि अगली गाला पहें नोट कीती है कि during SHM जो Velocity Amplitude ओ आर ओमेगा वा जो Acceleration Amplitude ओ आर ओमेगा स्क्वेर फार्मूला तो निकलना वा तो अगर भानुबव कोई बोले न पार्टिकल इस एक्जीक्यूटिंग सिंपल harmonic motion calculate its maximum acceleration तब तुसी केड़ा फार्मूला यूज करना आर ओमेगा स्क्वेर आर दा मतलब है Amplitude और ओमेगा दा मतलब है angular frequency तो ए ते आंच रखना हो और angular frequency दी वैल्यू तुसी angular frequency दी वैल्यू तुसी 2π बाई टाइम पीरियर तो भी निकाल सकने हैं ते 2π नू तो भी निकाल सकने हैं यह पॉइंट्स basic points याद रखने हैं हुन बेटा अगली काल देखो हुन त्यान देखो कि अगर x r sin omega t plus phi है तो velocity r omega cos omega t plus phi फार्मूला तो निकलेगी and acceleration minus r omega square sin omega t plus phi तो निकले अगर थानू कोई बोले कि velocity at any position अगर थानू कोई कहा है कि calculate velocity after time 2 second after time 2 and half second after time 3 and half second फेर ता तुसी आफ फार्मूला यूज करना ना तो इत्थे t दी जगाते वो जिवन टाइम सब्सिचूट कर दे रहे पर जेओ कभे calculate velocity at any position हाना उन थ्वानू पता ही है कि simple harmonic motion दे वेचे असी particle दी पूजीशन एक्स दे नाल रिप्रीजेंट कर रहे हैं तो यह ना मतलब वो कि विलोस्टी और एक्स दा रिलेशन निकालना उन्हों कितना निकल सब्सक्राइब वेटा क्योंकि विलोस्टी दा फार्मूला है आर ओमेगा कॉज दिस वान हाना उन्थवानू पता कॉज थीटा नूना तुसी लिए अंडरूट वन माइनस साइनस के और थीटा लेख सकते हैं उन्हेता साइनस के यह यदा जेटा sine square theta वा उन आ देखो A है sine theta तो इत्वे sine theta धी value x by R है तो 1 minus x by R the whole square तो V is equal to R omega under root R square minus x square by R square उन R square under root जो दो बाहर निकलेगा R, R cancel out हो जड़क है तो velocity वोट ब्यकम V under root R square minus X square तो ए फार्मूला जडा न इत बिकम्स relation between velocity and position मतलब हुन अगर थानुओ कवे find the velocity of the find velocity of the particle executing simple harmonic motion at mean position तो at mean position velocity निकालन दे लई थो आनुओ X पता वहा न X 0 mean position ले तो X 0 इते पुट करांगे आपा तो V would become omega under root R square minus 0 square is equal to omega R पर omega R तो थो आनुओ नाली यहार आना चाहिए था कि ओ ता velocity amplitude हुन था maximum velocity उने थो आपाई भी गल लर्न कर लही कि at mean position during SHM जोदो particle mean position तो लंग दा ना उस वक्त तो दी velocity maximum हुन दी है maximum velocity हुन दी कि नहीं है omega और कित्थे हुन दी है जोदो particle mean position दे है और अगर थो आनुओ के calculate velocity at extreme position और extreme position दे लही बेटा जो एक्स है वो दो तरह नाल डिसकस होना मा देखो क्योंकि तो आनुओ पतावा कि अगर आगर दो extreme position है a and b और आ mean position है तो इदे लही जोदो आपा b दे हैं तो साड़ी x है प्लस आर और जोदो आपा यह थे है पार्टीकल तो x है माइनस आर तो इस करके बेटा at extreme position x दी वैल्यू प्लस माइनस आर है अगर इत्थे देखो इत्थे चाहे x प्लस आर पुट करो चाहे माइनस आर x square ओ प्लस ही हो जाना न और आप माइनस करके r square माइनस आर स्केर जीरो हो जाना तो v is equal to omega अंडर रूट r square माइनस x दी जागा प्लस माइनस आर दा होल स्केर तो omega अंडर रूट r square माइनस आर स्केर इस इक्वल टू 0 it means during shm बेटा तुसी की नोट किता कि जड़ा पार्टीकल है न ओधी जड़ी velocity है ओ constant नहीं है ओ वेरी हो रही है चेंज हो रही है बदल रही है और कितना चेंज हो रही है बेटा मीन पुजीशन ते maximum है किनी omega और जदो पार्टीकल एक्स्ट्रीम ते पहुंच दावा तो ओधी velocity minimum हो जान दी है zero और फिर जदो एक्स्ट्रीम तो मीन वाल आंदा वह उधी velocity increase कर दी है जदो मीन तो एक्स्ट्रीम वाल जानदा तो decrease कर दी है और इस तो इलावा तो उसी किसे भी पुजीशन दे निकाल सकते हैं अगर तो अनों कवे ए पार्टीकल इस एक्जीक्यूटिंग सिंपल हार्मोनिक मोशन कैलकुलेट इस विलॉस्टी एट हाफ एंपलीट्यूट एट हाफ एंपलीट्यूट दा मतलब है कि एक्स दी वैल्यू तो आरवाइटू है तो आरवाइटू पुट कर दे तो वी विलॉस्टी उस पॉजीशन दिया जाएगी तो आर्ष्पेर माइनस आरवाइटू है ना तो इन्हों सॉल्व करके निकाल सकते हैं तो कहनदा मतलब यह वैटा कि जेड़ी विलॉस्टी है ओ एक्ट एनी पुज अगर पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन पोजेस कर रहा है एलॉंग वाइए एक्स वाइनल रिप्लेस हो जाएगा हना सिंपली बाकी फैक्टर्स हो ही रहेंगे आर आर दा मतलब अगर मान लोकाल नू थ्वाड़े सामने स्टेटमेंट चो गोल दा बाकी एंपलीट्यूड आर दी जगा ये सिंबल आ जाएगा तो ओं सिंबल्स की रिप्रिजेंट कर रहे है वो तुसी याद रखना वाना वो इंपॉर्टेंट है तो इस तरीक के नाल असी विलॉस्टी निकाल सकते हैं विलॉस्टी एट एनी टाइम भी विलॉस्टी एट एनी पुजीशन और वो पुजीशन जो पास कर रहे है और वोधी मिनिममम विलॉस्टी जीरो हुन दी है जो एक्स्ट्रीम पुजीशन दे तो एह है बेटा अबाउट विलॉस्टी दे बारे हुन है नेखो हुन देखो बेई एक गल होर समझो कि जड़ा थोड़ा पार्टिकल है आप अधी वि मुले ना रिप्रिजेंट किती जा रहे है और अगर मानलो थौन वो कवे की ड्रॉग ग्राफ बिट्वीन विलॉसिटी एंड पुजीशन पुजीशन विलॉस्टी ग्राफ हुन जितना एफ एक्स ग्राफ अपन देखे ऐसी हो स्ट्रेट लाइन है न हुन ए विलॉस्टी एक्स ग्राफ और एसेचम की है देखो उन ओधे लही थानों याद रखना पहना पर्टिकुलर रिनॉन मेडिकल स्टुटेंट्स के वेलॉसिटी और आं ओमेगा नीचे आ गया वेटा ये था अंडर रूट आर चेयर माइनस एक्स स्केयर कुण थान्म्नों सैट्स को ठावेड सरृ नहीं और पंकल देखे ली स्क्वेड स्क्वेर अग्साइट्यार प्लस एक्स स्क्वे this is known as ellipse equation of ellipse तो अगर आपा विलोसिटी पुजीशन ग्राफ फॉर एसे चेम ड्रॉ करांगी हो एलिप्टिकल शेप दा हुएगा तो उनों दी शेप किद्धा दी होएगी किस तरह दिया ना तो ए एद्धा भी हो सागदा एलिप्स एद्धा भी हो सागदा पुत्र एलिप्टिकल शेप आगे तो हुन इस केस दे विच देखो त्यांदे यो नहीं थ्वाड़ी पुजीशन एक्सेस और आगी थ्वाड़ी विलोसिटी एक्सेस एलिप्टिकल शेप चाहिए उन इस इस इलिप्टिकल शेप ने विच आजड़ी इंटरसेप्ट है ना वला दिस वन एंड दिस वन तो इदे क्वाडिनेट्स की ए तो एदा एक्स प्वाडिनेट्स जीरो ही है और वाई किना वाप उत्तर है तो नो किना एक्स जीरो पुट करके देखो अगर तुसीं यह थे X 0-0 जाएगा आर स्क्वेयर अमेगा स्क्वेयर तधिव फैली आजाएगी प्लस माइनस आरो मेगा मतलब इदर 16 मेगाओ और माइनस आरो मेगा यह मेंस अजडी दूरी एः इस आरो में का उपर नू और नीचे नू आरो मेगा और अगर तुसी आप वाइ-टकर दिना थे नवी सथे लिए इंटने विलॉसटी जीरो है अगर भी जिरो पुट कर देने हिता तो X감ma वैल्यू प्लस माइनस आर तो आठ डिस्टेंस भी आ रहे है और आठ डिस्टेंस भी आ उन कहने दा मतलब है कि पर्टिकुलर ली जिस तरह कॉंपिटिटिव एक्जाम दे लहीं अगर तौन वो कवे एक ताउ कुछ सा कि दाजा की फॉर एस एच एम विलास्टी पुजीशन ग्राफ दी शेप दसो कि स्ट्रेट लाइन है कि सर्कुलर है कि तो आंसर ना इलिप्टिकल है ना पैरा बोलीक है तो इलिप्टिकल शेप है और दूसरा इस इलिप्स दी जड़ी शेप है अगला पॉइंट भी देखो एता है अप्रॉब्लम्स आपा लेटर ओन डिसकस कराने है अचा अगला पॉइंट भी देखो एता है अपना विलास्टी एट एनी पॉजीशन दे रिगार्डिंग ग्राफ दी गाल कर रहे सी है ना वोदी इंपॉर्टेंस दी गाल सुनो देखो अगर मनलो थ्वानू उन्हें बोलया हुए क्योंकि इस टॉपिक देवेच आपकी मन के चल देया कि जड़ा एक्स है ना वो जन मिन पॉजिशन तो स्टार्ट होया फिर तुसी ऐक्स दी वेल्यू आर सइन ओमेगा टी लेनी हैं क्योंकि फ़ेर्ख वैल्यू जीरो ये एक्स आर साइन मेगा टी आ तो फिस विलॉसटी वेल्यू आर अमेगा काऊज ओमेगा टीू हो जाएगी ठीक है और इस case देखो बеся गयां और एक्स धी वैल्यू आर साइन ओमेगा ठीयी है तो एक्सल्रेशन गी वैल्यू माइनस आर ओमेगा स्केर साइन ओमेगा ठीक है क्योंकि फाइड एक्स फाइड यरो जीरो है ना तो जोंग classrooms तो इस करके फिर ओ फॉर्म एदे रहने हैं और इना किसी दे विच तुसी न एक्स टाइम ग्राफ विलासिटी टाइम ग्राफ एक्सलरेशन टाइम ग्राफ एक्सलेरेशन टाइम ग्राफ एक्सलेशन टाइम ग्राफ या डिस्प्लेस्मेंट टाइम ग्राफ विलासिटी टाइम ग्राफ फोर एक्सेच एम ड्रॉ कर सकने उन ओधे लिए बिटा देखो कि जिस तरह आ है एक्सटी ग्राफ लेए अपा आप अमनलो विलोस्टी टाइम ग्राफ लेए और थर्ड वान ने बिटा एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ ले ना अझा एड ऑजड़ा एक्सी कि ग्राफ हए ना यहां आप एक्स और टाइम ग्राफ साइन करऊव वहीं लड़ा हई तो साइन करऊ-दा ग्राफ मतलब इस तरह ना ग्राफ एस साइन करो गए 0 तो स्टार्ट हो रहे हैं न फिर मैक्सिमम तो A ग्राफ है तो A ग्राफ X और T दे विच ग्राफ है और इस ग्राफ दे विच जड़ा अम्पलिट्वीड है दिस वन A R दे बराबर अच्छा अच्छा विलास्टी टाइम ग्राफ है वो कोसाइन ग्राफ है तेड़ा कोसाइन ग्राफ है वो मैक्सिमम तो स्टार्ट होना वा अच्छा ग्राफ नो प्रॉपर शेप चे ड्रॉख करने ले ना मैं आकी कर रहे हैं आँ लाइन्स ड्रॉख करती है ना तो हुन बेटा जिड़ा थोटा को साइन ग्राफ है विलोस्टी टाइम ग्राफ है एक को साइन फॉर्म छोड़ा मतलब इन्हें मैक्सिमम तो स्टार्ट होना और इन्हें 90 ते जाके मिनिमम फिर मैक्सिमम और फिर प्कॉषाइन साइन ग्राफ बन जाना इस्ट रेगें साइन ग्राफ है प्र एक्षाइन्गर उबधेला प्रकेनर आप साइन्गिंगर कर्ट मैनश मेंस म्तलिए ही यहिता पहला पार्ट पॉजिटीव ऍहींगरा नगयटीव आपने तो एक सीकल है अगर्टर उफ customer तो पॉस्टिव वाला चलना और एदा एंप्लिट्यूड आर ओमेगा स्कूर दिस इस आर ओमेगा स्कूर तो ए ग्राफ्स ड्रॉ करने आ सकते हैं फॉर पर्टिकुलर वैल्यू और फाइव मतलब जीरो दे लहीं न में ली तो अगर दा थौनु पता थौनु में दस्या होया कि अगर तुसी सिंपल हार्मोनिक मोशन स्टडी कर रहे हैं और उस मोशन पे दो रहान थौनु कुछ नहीं दस्या आ जानदा कि पार्टिकल इनिशली किते सी तो मीन पॉजीशन दे सी तो ओढ़े लेखे ओधी पूजीशन लबन लेए एक य्शायीनु मेगा टी होयागए विलासिटि र उमेया कॉज होएगे और एकसph ard न ओमेगा स्केर साइन हमेगा कॉएगे कि आज टरम है इन्हों अपा की बोल देयां फेज पर होन इत्व हो जिड़ाइकस है उन्हों अपा आर साइन ओमेगा टी लिखने है विलोस्टी जड़ी है उद्री आर मेगा कॉसमेगा टी है ना कॉसमेगा टी है नुह थी प्लस 90 लेकशाज में साइने कॉस B साइन A प्लस B नो एक्समेंड करो साइन प्लस कॉस B अना तो प्लस कॉस B साइन A तो इस करके साइन A प्लस B प्लस innovation ह Corinth प्लस प्लस B अंदिये expansion दीजिए the sine a plus b है sine a cos b plus cause a sine b है ना उन्हें थे a omega t है और b 90 है cos pi by 2 जीरो होना ना याद रख ले ना तो इस करके उन्हें थे sine omega t plus 90 is equal to sine omega t cos 90 plus cos omega t sine 90 उन्हेंटा cos 90 0 होन करके पहली तर्म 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 होन करके cos omega t it means sine omega t plus 90 cos omega t दे बराबर लिख सठने है अपर अच्छा इसी तरह ना जेड़ी acceleration है ओ है minus sine omega t इन्हों ना तुसी sine omega t plus 180 डिग्री लेख सठने देखो sine omega t plus 180 डिग्री तो sine a cos b plus cos a sin b उन्तों याद होना जेदा cos pi जेड़ा ना माइनस 1 होनदा तो माइनस साइन दी टर्म ची लिख लेगा है पर साइन दी टर्म ची लिखन लेगा है अपा इन्ह नाल फेज जड़े एंगल्स है वो लगलग नाल एड़ कीते है ना पाई बाई बाई टू पाई तो इधा फेज है ओमेगा टी एधा फेज है ओमेगा टी प्लस 90 और इधा फेज है ओमेगा टी प्लस 180 तो इधा मतलब इन SHM याद रखने है रिजल्ट्स इन SHM फेज डिफरेंस बिट्वेइन फेज डिफरेंस बिट्वेइन X and V is 90 degree or pi by 2 radian the phase difference between velocity and acceleration is velocity the pi by 2 and the pi f again 90 degree or pi by 2 radian and phase difference between X and acceleration is 180 degree or pi radian इह रिजल्ट्स भी याद होने चाहिए थानों कि इन SHM position या displacement velocity और acceleration दे विच phase difference होना तो नतलब उन्हों आप इदना समय सकते हैं कि उन्हों इदना क्या सकते हैं कि phase difference दा concept कि अगर starting time ते displacement 0 है तो velocity maximum है ते acceleration 0 है and after Ida time है this time ये basically ty4 time है तो ty4 time दे उपर displacement maximum है velocity 0 है and acceleration negative maximum है मतलब नेगेटिव maximum तो इस तरीक के नाल समय सकते हैं तो ए रिजल्ट्स तो आन्नों याद होने चाहिए दें अजन्यों इसने के तुक्तर वेटा झाल झाल